हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जिस मूवी का रिव्यू करने वाला हूँ इसका नाम है ट्रॉय। तो चलिए रिव्यू शुरू करते हैं। इस FILM को डायरेक्ट किया है वुल्फगैंग पीटरसन ने। बात करें कास्ट के बारे में तो कास्ट पे है Brad Pitt, Eric Bana, Orlando Bloom, Julian Glover, Brian Cox, Nathan Jones. एक big scale action periodic Hollywood film है और ट्रॉय का जो कहानी है, जो ट्रॉय का जो कॉन्सेप्ट है, जो कहानी है वो हिस्ट्री में हम सब पढ़ चुके हैं, आप सबको मालूम है ट्रॉय का जो जो ट्रॉय का जो कॉन्सेप्ट है, जो युद्ध हुआ था, जो वार हुआ था दोनों के बीच, वहाँ पे ट्रॉय का क्या भूमिका था, ट्रॉय क्या है, तो वो सब आपको पता है। तो मैं इन सब के बारे में बोल के टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। मैं पहले ही पॉइंट आ जाता हूँ मूवी में। तो ये मूवी पर्सनली मुझे बहुत पसंद आया है। मैं बहुत बचपन में ये मूवी देखा था, उसके बाद मैंने ये मूवी और एक दो बार देखा। तो जब भी मैं देखता हूँ इस मूवी को, मुझे ये मूवी बहुत अच्छा लगता है। बात करें मूवी की सबसे बड़ी पॉजिटिव पॉइंट के बारे में तो है इस मूवी का सिनेमाटोग्राफी। मैं जब भी ये मूवी को देखता हूँ विजुअली ये मूवी मुझे बहुत अच्छा लगता है। इतना विजुअल स्टनिंग, मतलब मैं क्या बताऊँ, विजुअली ये मूवी बहुत अच्छा है। सेकंड पॉजिटिव पॉइंट के बारे में बात करें तो इसका जो स्क्रीन प्ले है, तीन घंटे का पिक्चर है लेकिन एक सेकंड के लिए भी आपको बोर नहीं लगेगा। स्क्रीन पे इतना अच्छी तरीके से लिखा गया है, इतना फास्ट पेस्ड है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक चीज़ को इतना अच्छी तरीके से सजाया गया है। कहानी इतना बड़ा है लेकिन फिर भी डायरेक्टर ने बहुत अच्छी तरीके से इस FILM को इतना अच्छी तरीके से हर एक चीज़ को, हर एक जो सीन होता है, हर एक जो इवेंट होता है, वो इवेंट को इतना अच्छे तरीके से तीन घंटे के अंदर सजाना कोई भी डायरेक्टर के लिए बहुत ही चैलेंजिंग चीज़ हो जाता है। लेकिन यहाँ FILM में, इस FILM में कोई भी चीज़, मतलब कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ बोलिए या फिर कोई भी मिन्यूट चीज़, सब परफेक्ट था। ये मुझे अच्छा लगा। और हिस्ट्री को, मतलब हम ऐसे भी बहुत सारे पिक्चर देख चुके हैं जहाँ पे हिस्ट्री को लेकर पिक्चर बना रहा है, लेकिन हिस्ट्री का जो रिस्पेक्ट है वो नहीं किया जाता है। यहाँ पे हिस्ट्री का जो प्रॉपर रिस्पेक्ट है वो किया गया है। हिस्ट्री को मान के ये पूरा FILM डिज़ाइन किया गया है। बात करें और एक पॉजिटिव पॉइंट के बारे में, इसका वार सीन्स, इसका फाइट सीक्वेंस, ब्रैड पिट के एक्टिंग, सब कुछ इस FILM में पॉजिटिव है। हाँ, अगर आपको कुछ कुछ जगह पीरियडिक FILM अच्छा नहीं लगता तो कुछ कुछ जगह आपको स्लो लग सकता है, लेकिन मुझे ये FILM बहुत अच्छा लगता है। खास करके बात करें बीजीएम के बारे में और वार सीन्स के बारे में, वार सीन में जिस तरीके से एक्शन कोरियोग्राफी है और बीजीएम जिस तरीके का बजता रहता है, कमाल का। ब्रैड पिट का एक्टिंग, ब्रैड पिट का एक्टिंग कमाल का है। मतलब ब्रैड पिट मेरा उतना अच्छा कुछ खास फेवरेट एक्टर नहीं है, लेकिन इस मूवी में मुझे ब्रैड पिट कमाल का लगता है। पर्टिकुलरली इस मूवी में ब्रैड पिट का जो कैरेक्टर है वो कैरेक्टर मतलब ऐसा है कि मेरा जहन में घुस गया है। Brad Pitt as Achilles मतलब मैं आज भी मेरा फेवरेट कैरेक्टर है। हिस्ट्री जब आप अडेप्ट कर रहे हो बिग स्क्रीन में ऐसा FILM, तो आपका राइटिंग में बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, क्योंकि राइटिंग में आपको ध्यान देना पड़ता है कोई भी मिन्यूट डिटेल्स अगर मिस नहीं हुआ हो। यहाँ पे राइटिंग में बहुत ज़्यादा मेहनत किया गया है और राइटिंग एकदम पिच परफेक्ट है। और उसके साथ साथ जो है एग्जीक्यूशन और डायरेक्शन में भी ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि एग्जीक्यूशन में अगर थोड़ा बहुत गड़बड़ हुआ तो पूरा पिक्चर वहीं पे डूब जाता है। लेकिन यहाँ पे एग्जीक्यूशन और डायरेक्शन दोनों ही कमाल का चीज़ है। और अगर आप कोई बिग स्केल एक्शन FILM बना रहे हो तो उसके लिए आपको पहला चीज़ जो चाहिए एक बहुत ही अच्छा डायरेक्शन। तो इस मूवी में वही हुआ है, डायरेक्शन बहुत ही कमाल का है। और कैरेक्टर डेवलपमेंट भी इस मूवी का एक पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि कैरेक्टर जो है हर एक कैरेक्टर को बहुत ही टाइम देके, हर एक कैरेक्टर को उसका स्पेस देके बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप किया गया है, ताकि कोई भी ऑडियंस उंगली ना उठा सके कोई भी कैरेक्टर के ऊपर। तो ये कैरेक्टर डेवलपमेंट चीज़ मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और तीन घंटे के कम अगर ये पिक्चर होता तो कैरेक्टर डेवलपमेंट उतना अच्छी तरीके से नहीं होता, जो कि मुझे बहुत ही बड़ा पॉजिटिव पॉइंट लगा। नेगेटिव पॉइंट बोले तो कुछ कुछ जगह मैं नेगेटिव पॉइंट बोलूँगा। कुछ कुछ एक्टर्स है जिनका एक्टिंग मुझे उतना पसंद नहीं आया, कुछ कुछ साइड एक्टर्स है जिसके लिए मूवी थोड़ा डल होते होते भी बच गया, क्योंकि उसके बाद ही कोई ऐसा सीन्स होता है जहाँ पे आपका जो अटेंशन है वो ग्रैब कर लेता है या फिर ब्रैड पिट स्क्रीन में चला आता है। तो कुछ कुछ साइड एक्टर्स है, कुछ कुछ को एक्टर्स है जिसका एक्टिंग थोड़ा गड़बड़ करता है, लेकिन उसके बाद फिर पिकअप लेता है, फिर जाता है, फिर कोई एक्टर आ जाता है। और कुछ कुछ थ्रिलिंग मोमेंट्स, कुछ कुछ टेंशन क्रिएट करने वाला सीन को इतना अच्छी तरीके से सजाया गया है जो कि कमाल का लगेगा आपको। तो इस मूवी को ज़रूर देखना, मिस मत करना। अगर अगर आप इस मूवी को मिस कर दिए तो बहुत ही बड़ा एक चीज़ आप मिस कर दोगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलता है अगले वीडियो के लिए, गुड बाय।